चैप्टर है हमारा दोस्त haloalkane और हेलो एरेन। तो आज हम लोग Finkelstein रिएक्शन और swarts रिएक्शन के बारे में पढ़ेंगे। हेलोजन को एक्सचेंज कर कर अल्काइल हेलाइड को बनाना, चाहे haloalkane को बनाना, तो Finkelstein रिएक्शन से आयोडो एल्केन का फॉर्मेशन होता है। जब क्लोरो एल्केन और ब्रोमो एल्केन प्रतिक्रिया करता है सोडियम आयोडाइड के साथ ड्राई ईथर की उपस्थिति में, तब आयोडो एल्केन बनता है। क्लोरो एल्केन प्रतिक्रिया कर रहा है सोडियम आयोडाइड के साथ ड्राई एसीटोन की उपस्थिति में, तब मेन प्रोडक्ट के रूप में आयोडो एल्केन बन रहा है और बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम क्लोराइड का फॉर्मेशन कर रहा है। सोडियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, आयोडीन नॉन मेटल है तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। कार्बन और क्लोरीन में क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन से, तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन क्लोरीन छीन लेता है, तो क्लोरीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया और कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो बाय प्रोडक्ट के रूप में NaCl बन गया और ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव मिलकर बॉन्ड बना लिया और इस तरह यहाँ पर आयोडीन ग्रुप जुट गया। तो आई के लिए आयोडो लिख दिए और आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया आयोडो एल्केन। सी एल के लिए क्लोरो लिख दिए, आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया क्लोरो एल्केन। जब ब्रोमो एल्केन प्रतिक्रिया कर रहा है सोडियम आयोडाइड के साथ ड्राई एसीटोन की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम ब्रोमाइड बना रहा है और मेन प्रोडक्ट के रूप में आयोडो एल्केन का फॉर्मेशन करता है। सोडियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, आयोडीन नॉन मेटल है तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। कार्बन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू 2.5 होता है और ब्रोमीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू 2.7 होता है, तो ब्रोमीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन की तुलना में, तो ब्रोमीन कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया, तो ब्रोमीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ, कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम ब्रोमाइड बना लिया। फिर ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज साथ मिलकर बॉन्ड बना लिया और यहाँ से आयोडीन को जुड़ गया। तो आई के लिए आयोडो लिख दिए हैं, आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया आयोडो एल्केन। बी आर के लिए ब्रोमो लिख, बी आर के, बी आर के लिए ब्रोमो लिखें, आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया ब्रोमो एल्केन।
Finkelstein रिएक्शन याद करने का ट्रिक, कल बरही से नाई बाबा आएँगे और ड्राई एसीटोन लाएँगे और राय देकर जाएँगे। क्लोरोइथेन प्रतिक्रिया कर रहा सोडियम आयोडाइड के साथ ड्राई एसीटोन की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम क्लोराइड बना रहा है, मेन प्रोडक्ट के रूप में आयोडोइथेन का फॉर्मेशन करता है। सोडियम मेटल है तब मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, आयोडीन नॉन मेटल है तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। कार्बन और क्लोरीन में क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन से, तो क्लोरीन कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया तो क्लोरीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ और कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम क्लोराइड बन गया। इथाइल ग्रुप था तो इथाइल ग्रुप लगा दिए, ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज के साथ मिलकर बॉन्ड बना लिया। इस तरह यहाँ पर आयोडीन ग्रुप जुड़ गया, तो आई के लिए आयोडो हो गया, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखे, पूरा नाम हो गया आयोडो इथेन। सी एल के लिए क्लोरो हो गया, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड के लिए ईथ लिखे, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखे, पूरा नाम हो गया क्लोरो इथेन। क्लोरोइथेन प्रतिक्रिया कर सोडियम आयोडाइड के साथ ड्राई एसीटोन की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम ब्रोमाइड बन रहा है और मेन प्रोडक्ट के रूप में आयोडोइथेन का फॉर्मेशन होता है। सोडियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, आयोडीन नॉन मेटल तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। कार्बन और ब्रोमीन में ब्रोमीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन की तुलना में, तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया ब्रोमीन, तो ब्रोमीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया और कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सोडियम ब्रोमाइड बना लिया और ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज साथ मिलकर यहाँ पर आयोडीन का फॉर्मेशन कर दिया। तो आई के लिए आयोडो हो गया, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के लिए एन हो गया, पूरा नाम हो गया आयोडो इथेन। बी आर के लिए हो गया ब्रोमो, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के लिए एन हो गया, पूरा नाम हो गया ब्रोमो इथेन। हेलोजन को बदल कर आज हम लोग haloalkane का फॉर्मेशन करेंगे। तो पहला हमारा swarts रिएक्शन, यहाँ पर फ्लूरो एल्केन बनता है। जब क्लोरो एल्केन और ब्रोमो एल्केन को गर्म किया जाता है मेटेलिक फ्लोराइड के साथ, तब फ्लूरो एल्केन बनता है। तो मेटालिक फ्लोराइड के रूप में क्या लेते हैं, सिल्वर फ्लोराइड, मर्क्यूरिक फ्लोराइड, चाहे कोबाल्ट डाइफ्लोराइड, चाहे एंटीमनी ट्राइफ्लोराइड का यूज किया जाता है। ट्रिक क्या है, एजी फरमाइए मतलब सिल्वर फ्रोमाइड, हाजी फरमाइए मतलब मर्क्यूरिक डाइफ्लोराइड, कौन फरमाइए मतलब कोबाल्ट डाइफ्लोराइड, सब फरमाइए मतलब एंटीमनी ट्राइफ्लोराइड।
क्लोरोएल्केन प्रतिक्रिया कर रहा है सिल्वर फ्लोराइड के साथ हीट की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर क्लोराइड बन रहा है, मेन प्रोडक्ट के रूप में अल्काइल फ्लोराइड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो सिल्वर मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, फ्लोरीन नॉन मेटल है तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। कार्बन और क्लोरीन में क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन से, तो क्लोरीन कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ, कार्बन की मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल, तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर क्लोराइड बन गया। अब ये अल्काइल के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज साथ मिलकर यहाँ पर बॉन्ड बना लिया और इस तरह से बन गया हमारा अल्काइल फ्लोराइड। तो आर के लिए अल्क लिखें और यहाँ बॉन्ड बना है तो आइल लिखें। अब फ्लोरीन के लिए फ्लोराइड लिखे, कॉमन नेम, नाम हो गया अल्काइल फ्लोराइड। सी एल के लिए क्लोरो लिखें, आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया क्लोरो एल्केन। जब ब्रोमो एल्केन प्रतिक्रिया कर रहा सिल्वर फ्लोराइड के साथ हीट करने पर, तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर ब्रोमाइड बन रहा है और मेन प्रोडक्ट के रूप में अल्काइल फ्लोराइड का फॉर्मेशन कर रहा है। सिल्वर मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को लूज किया, मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। फ्लोरीन नॉन मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को गेन करके मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। अल्काइल और ब्रोमीन में ब्रोमीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन की तुलना में, तो ब्रोमीन कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ और कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल, तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर फ्लोरा सिल्वर ब्रोमाइड बना लिया और ये पॉजिटिव इस नेगेटिव चार्ज के साथ रिएक्ट करके बॉन्ड बना लिया, यहाँ बन गया अल्काइल फ्लोराइड। आर के लिए अल्क लिखें, यहाँ बॉन्ड खाली तो आई लिखें। एफ के लिए फ्लोराइड, पूरा नाम हो गया अल्काइल फ्लोराइड। बी आर के लिए बी आर के लिए ब्रोमो लिखें, आर के लिए अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया ब्रोमो एल्केन। swarts रिएक्शन को याद करने का ट्रिक, चिकन बिरयानी एजी फरमाइए, नहीं तो धूप में रफू चक्कर हो जाएगा। क्लोरोएथेन प्रतिक्रिया कर रहा सिल्वर फ्लोराइड के साथ हीट की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर क्लोराइड बना रहा है, मेन प्रोडक्ट के रूप में फ्लोरोइथेन का फॉर्मेशन कर रहा है। सिल्वर मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को लूज किया, मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। फ्लोरीन नॉन मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को गेन करके मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। कार्बन और क्लोरीन में क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन की तुलना में, तो इलेक्ट्रॉन को पुल किया तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया, कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल, तो बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर क्लोराइड बना लिया और ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज से मिलकर बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दिया। तो एफ के लिए फ्लूरो लिखे, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया फ्लूरो इथेन। सी एल के लिए हो गया क्लोरो, दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखे, पूरा नाम हो गया क्लोरो इथेन। जब ब्रोमो इथेन का प्रतिक्रिया सिल्वर फ्लोराइड के साथ करते हैं हीट की उपस्थिति में, तब बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर ब्रोमाइड बनाता है और मेन प्रोडक्ट के रूप में फ्लोरोइथेन का फॉर्मेशन करता है। सिल्वर मेटल है, इलेक्ट्रॉन को लूज किया, मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। फ्लोरीन नॉन मेटल है, इलेक्ट्रॉन को गेन करके मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। कार्बन और ब्रोमीन में ब्रोमीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है कार्बन की तुलना में, तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन को छीन लिया ब्रोमीन, तो ब्रोमीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया और कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उस तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। अब बाय प्रोडक्ट के रूप में सिल्वर ब्रोमाइड बन गया। कार्बन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज साथ मिलकर यहाँ पर बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लिया। तो एफ के लिए हो गया फ्लूरो, दो कार्बन के लिए रूटेड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया फ्लूरो इथेन। बी आर के लिए ब्रोमो लिख दिए, दो कार्बन के लिए, दो कार्बन के लिए रूटवर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के लिए हो गया एन, पूरा नाम हो गया ब्रोमो इथेन।